हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? Welcome back to the channel. मेरा नाम है अब्दुल और आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे अपडेट Delhi University की तरफ से आ रही है। कोई भी ग्रेजुएट अप्लाई कर सकता है और यहाँ पे अगर आप एलिजिबल हो अप्लाई जरूर से करना, मौका अच्छा है। और अगर एलिजिबल हो तो एंड तक देखना वीडियो को, सारी चीजें बताऊंगा, कैसे अप्लाई करना है, प्रोसेस क्या रहेगी, वैकेंसी कितनी है, पोस्ट कौन सी है, सब कुछ डिस्कस करेंगे। और अगर आप पहली बार इस चैनल पर विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर से प्रेस करना अगर आपको career guidance and job updates के रिलेटेड लेटेस्ट वीडियोस चाहिए। इसी के साथ आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे जो अपडेट है, Delhi University की कॉलेज है रामलाल आनंद कॉलेज, उसके अंदर ये अपडेट आई हुई है और इन्होंने नॉन टीचिंग पोस्ट की यहाँ पे वैकेंसी निकाली हुई है। अलग अलग पोस्ट है, वन बाय वन डिस्कस करेंगे। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है वो भी यहाँ पे देखते हैं। देखो यहाँ पे कोई भी ग्रेजुएट अप्लाई कर सकता है, वो भी वैकेंसी है। तो आप जो ग्रेजुएशन कंप्लीट कर चुके हो उनके लिए तो भाई ये वीडियो है ही। और स्पेसिफिक ब्रांचेस एंड डिसिप्लिन की भी वैकेंसी है। वैसे अगर आप यहाँ पे प्राइवेट कंपनीज उसमें जॉब पाना चाहते हो, उसके लिए जॉब फाइंड कर रहे हो, तो आपको यहाँ पे मैं बताना चाहूंगा Relevel बाय अनअकैडमी। ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है, हायरिंग प्लेटफॉर्म है जो आपको एक मौका देता है टॉप कंपनी में जॉब पाने की। वैसे मैं आपको बता दूं यहाँ पे किसी भी तरीके की फीस चार्ज नहीं करते ये लोग, ना ही आपकी यहाँ पे कॉलेज मैटर करती है, ना ही कोई परसेंटेज का क्राइटेरिया होता है। और खास करके ये फ्रेशर्स के लिए बेस्ट अपॉर्चुनिटीज लेकर आ रहे हैं और इनके साथ बहुत सारी टॉप कंपनीज जुड़ी हुई है। Relevel पे आपको डिफरेंट जॉब रोल्स मिल जाएंगे, front end, back end, full stack development, business analytics, data analytics, business development job role and recently public demand से इन्होंने एसोसिएट प्रोडक्ट मैनेजमेंट इसकी भी कैटेगरी को ऐड कर दिया है, जिसमें पच्चीस लाख पर एनम तक यहाँ पे पैकेज ऑफर किया जा रहा है। आपको मैं, मैं बता दूं इनके साथ Cred, Razorpay, यात्रा, पेटीएम जैसी अस्सी प्लस कंपनीज जुड़ी हुई है जो रिक्रूट कर रही है। बस आपको करना क्या होगा, Relevel टेस्ट जो इनकी है उसको क्वालिफाई करना होगा। एंड अगर आप क्वालिफाई कर लेते हो, कंपनीज आपको सामने से अप्रोच करेगी। तो सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना है, बहुत ही सिंपल है, बेसिक डिटेल से रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। Then Relevel test का स्लॉट बुक करना है, बुक करना है मतलब डेट सिलेक्ट करनी है, पैसा यहां पे भी पे करने की आपको जरूरत नहीं है और आपका यहां पे बुकिंग हो गया। अगर आपको Relevel टेस्ट के बारे में नहीं पता है तो यहीं पे आपको प्लेटफॉर्म पे sample papers and mock test मिल जाएंगी, जिससे आपको कंप्लीट पता चलेगा कि Relevel टेस्ट एक्चुअली क्या है, कैसा उसका पैटर्न है, सब कुछ आपको इससे पता चल जाएगा। और पैकेजेस की अगर मैं बात करूं तो minimum guaranteed package non tech में फोर लैक्स पर एनम है और यहाँ पे टेक्निकल के अंदर सिक्स लैक्स पर एनम है। ये मिनिमम पैकेज है, ये इतना तो आपको मिलेगा ही, इससे ज्यादा ही मिलेगा। इवन यहाँ पे फोर्टी लैक्स पर एनम तक का पैकेज ऑफर किया गया है। सो, अगर आप इंटरेस्टेड हो और रजिस्टर करना चाहते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। अगर आप Relevel टेस्ट को क्वालिफाई करते हो अच्छे रैंक से तो आपको यहाँ पे अट्रैक्टिव प्राइसेस भी मिल जाएंगे। तो भाई लिंक है डिस्क्रिप्शन में। मैं हर फ्रेशर को सजेस्ट करूंगा कि जाके रजिस्टर करें, एटलीस्ट एक बार अटेम्प्ट करके देखो, क्या पता आपके लिए न्यू अपॉर्चुनिटीज यहाँ पे हो और आपका यहाँ पे फ्यूचर सेट हो जाए। जरूर से चेक कर लेना। नाउ बात करते हैं आज की अपडेट में। यहाँ पे जो है एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर की जो पोस्ट है इसके अंदर कोई भी ग्रेजुएट अप्लाई कर सकता है, लेकिन इसके अंदर पोस्ट ग्रेजुएशन मांगा हुआ है और यहाँ पे जो है एक्सपीरियंस भी, ये एक ही पोस्ट है जिसके अंदर एक्सपीरियंस है, बाकी सब फ्रेशर वाली है। और यहाँ पे ऑब्वियसली सैलरी भी आपको ज्यादा मिलेगी। अगर तीन साल का एक्सपीरियंस है, पोस्ट ग्रेजुएशन किया हुआ है, बिल्कुल आप अप्लाई कर सकते हो। उसके बाद नेक्स्ट जो है सीनियर टेक्निकल असिस्टेंट, तो ये एक टेक्निकल असिस्टेंट की पोस्ट दी हुई है जिसके अंदर बी बीटेक कंप्यूटर साइंस अगर आपने कंप्लीट किया है, कंप्यूटर इंजीनियरिंग हो गया, electronics, electrical, electronics and communication, I T, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। एज लिमिट थर्टी इयर्स की है, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, आप अप्लाई कर सकते हो। एंड इसके अंदर किसी भी तरीके का एक्सपीरियंस नहीं मांगा है। पे लेवल सिक्स है, that means आपको यहाँ पे सैलरी टोटल टोटल सैलरी जो होगी, मतलब यहाँ पे अलाउंस वगैरह सब मिला के फिफ्टी नाइन थाउजेंड के करीब होगी। टैक्स वगैरह डिडक्ट करके आपके हाथ में फिफ्टी फोर थाउजेंड आएगी, जिसमें अलाउंस वगैरह ऑलरेडी आ चुके हैं। उसके बाद नेक्स्ट पोस्ट जो है असिस्टेंट की है, जिसके अंदर कोई भी ग्रेजुएट अप्लाई कर सकता है, एंड सीनियर असिस्टेंट की है, जिसके अंदर ग्रेजुएट और post graduate from recognised university इन्होंने मांगा हुआ है। यहाँ पे वर्किंग नॉलेज ऑफ कंप्यूटर्स मांगा हुआ है दोनों के अंदर, असिस्टेंट एंड सीनियर असिस्टेंट के अंदर। तो अगर आपके पास है बहुत अच्छी बात है, आप अप्लाई कर दीजिए। एंड इसके अंदर पे लेवल आपको मिल जाएगा six and four, senior assistant में सिक्स है और नॉर्मल जो असिस्टेंट के अंदर पे लेवल फोर है। सिक्स के अंदर सेम वही फिफ्टी नाइन थाउजेंड, फोर के अंदर थोड़ा कम हो जाता है, वो आपकी फोर्टी थाउजेंड टोटल सैलरी हो जाती है और टैक्स वगैरह डिडक्ट करके थर्टी फाइव थाउजेंड के करीब आपकी सैलरी आएगी। यहाँ पे अगर बात करें तो डिफरेंस ऐसे कोई देखने को नहीं मिलता है। सीनियर असिस्टेंट में इन्होंने पोस्ट ग्रेजुएट कहा है और जो असिस्टेंट है उसके अंदर सिर्फ ग्रेजुएट कहा है। तो अगर आप एलिजिबल हो दोनों में अप्लाई कर सकते हो। वैसे आपका सवाल होगा कि भाई अलग अलग पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, मैं उस पॉइंट पे भी आता हूं, लेकिन अभी सारी पोस्ट डिस्कस कर लेते हैं। लेबोरेटरी असिस्टेंट की है यहाँ पे माइक्रोबायोलॉजी के अंदर अगर आपने टेन प्लस टू कंप्लीट किया है या फिर ग्रेजुएशन कंप्लीट किया है, you are eligible. Obviously यहाँ पे जो है पे लेवल आपका कम हो जाएगा, पे लेवल यहाँ पे आ जाता है फोर, जो कि अगेन फोर्टी थाउजेंड वाला है। उसके बाद जूनियर असिस्टेंट की पोस्ट है जिसके अंदर टेन प्लस टू एलिजिबल है। अगर आप ट्वेल्थ पास हो आप अप्लाई कर सकते हो। Thirty five words per minute in English and thirty words per minute in Hindi अगर आपके है तो आप अप्लाई कर सकते हो। सत्ताईस इयर्स की एज लिमिट इन्होंने दी है। सो, अगर ट्वेल्थ पास जो वीडियो देख रहे हैं या फिर आपका कोई दोस्त है उसको बता दीजिए, उसको शायद हेल्प मिल जाएगी। उसके बाद नेक्स्ट आते हैं लाइब्रेरी अटेंडेंट। इसके अंदर टेंथ पास इन्होंने मांगा हुआ है और साथ ही साथ certificate in library science, library and information science अगर आप एलिजिबल हो आप इसमें इंटरेस्ट ले सकते हो। ऑब्वियसली टेंथ पास के लिए वैकेंसी है तो सैलरी इसमें थोड़ी और कम हो जाएगी। तो आप ग्रेजुएट वालों के लिए तो मैंने डिस्कस कर लिया, टेंथ एंड ट्वेल्थ वालों के लिए भी अपडेट है तो शायद आपके किसी दोस्त को यहाँ पे हेल्प मिल जाए। लेबोरेटरी अटेंडेंट की भी है, उसमें भी टेंथ पास ही अप्लाई कर सकता है। सो, अगर आप यहाँ पे एलिजिबल होते हो जरूर से चेक कर लेना। Now number of vacancies कौन सी पोस्ट में कितनी है उसका एक स्क्रीनशॉट आपके सामने दिख रहा होगा।
वो आपके लिए है। आप देख लीजिए कौन सी पोस्ट है और कहाँ कहाँ आप अप्लाई कर सकते हो। नेक्स्ट आता है सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, किस तरीके से अप्लाई करना है और एक से ज़्यादा पोस्ट में अप्लाई कर सकते हैं या नहीं। तो सबसे पहला क्वेश्चन आपका यहाँ पे जो रहेगा मोस्टली आपके दिमाग में होगा एक से ज़्यादा पोस्ट वाला। तो यहाँ पे एप्लीकेशन फीस इन्होंने दे दी है कि भाई five hundred rupees unreserved O B C E W S वालों के लिए and S C S T वालों के लिए टू फिफ्टी रुपीज़ है। सो, यहाँ पे इन्होंने क्लियरली कहा है फॉर ईच एप्लीकेशन, अगर आप एक से ज़्यादा पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हो कर सकते हो, लेकिन आपको सेपरेट एप्लीकेशन फिल करना होगा और उसकी फीस भी आपको अलग से पे करनी होगी। सो, ये एक थोड़ा सा प्रॉब्लम वाला सिनेरियो है। अनरिजर्व्ड वाले ई डब्ल्यू एस ओ बी सी वालों को फाइव हंड्रेड फाइव हंड्रेड मान लो दो पोस्ट में अप्लाई करना है, एक हज़ार रुपया आपका यहाँ पे लग जाएगा। सो, अगर आपको कंफर्टेबल लगता है आप अप्लाई कर सकते हो। इसकी लास्ट डेट एप्लीकेशन की twenty fourth January two thousand twenty two है, आप आराम से अप्लाई कर सकते हो, आपके पास बहुत टाइम है अभी भी। Now apply कैसे करना है, तो आपको official website R L A C D U dot college post dot in उस पर जाके आपको रजिस्टर करना होगा। एंड यहाँ पे सारी डिटेल्स, आपकी फीस, सारी चीजें ऑनलाइन हो जाएगी, आपको वहीं पे फिलअप करना है, कुछ भी भेजने की जरूरत नहीं है सिवाय P W B D candidates के। अगर आप P W B D category में आते हो तो आपको यहाँ पे जो है ऑफलाइन एप्लीकेशन फिल करना होगा। ये आपके लिए एक फैसिलिटी इन्होंने प्रोवाइड की हुई है। सो, इसके लिए इन्होंने सेपरेट फॉर्म भी दिया हुआ है और एड्रेस भी दिया हुआ है जिस पे आपको भेजना रहेगा। एड्रेस और सारी चीज़ें मैं डिस्प्ले कर देता हूँ, application for the post of सारी चीज़ें वो लिख के आप उनको भेज सकते हो। फॉर्म भी दिया हुआ है, नोटिफिकेशन में ही इन्होंने फॉर्म प्रोवाइड किया हुआ है। और यहाँ पे जो है इसके साथ साथ आपको डॉक्यूमेंट्स भी अटैच करने होंगे, जो भी नेसेसरी डॉक्यूमेंट्स है उसको भी अटैच कर देना। एंड अगर कोई डाउट है तो आप इनको कॉल या मेल भी कर सकते हो, आपको सारे क्वेश्चंस के आंसर भी यहाँ पे मिल जाएंगे। सो, यही अप्लाई करने की प्रोसेस है। नाउ बात कर लेते हैं सिलेक्शन प्रोसेस किस तरीके से होगा। तो भाई इन्होंने यहाँ पे कहा है कि candidates are required to appear in a written test, practical test, skill test. ये आपको तीनों में से कोई एक कंडक्ट की जाएगी, on the basis of that आपका यहाँ पे सिलेक्शन होगा। तो ये चीज़ जो है इनके ऊपर कंप्लीटली डिपेंड करती है भाई रिटन एग्जामिनेशन क्या होगा, कहाँ पे होगा, कुछ भी इन्होंने एप्लीकेशन में मतलब नोटिफिकेशन के अंदर नहीं बताया हुआ है। आपको यहाँ पे शायद अप्लाई करने के बाद भी पता लग सकता है। सो, कब होगी वो भी नहीं बताया हुआ है, तो थोड़ा सा इसमें ये इश्यू है। अगर आपको फिर भी लगता है तो आप अप्लाई कर सकते हो, अदरवाइज आप इसको स्किप भी कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में मैंने आपको लिंक प्रोवाइड कर दी है जहां पे सारी details, official notification, official apply करने की लिंक मिल जाएगी। और साथ ही साथ मैंने आपको Relevel के बारे में बताया, उसको भी चेक कर लेना। अगर आप यहाँ पे फ्रेशर हो तो यहाँ पे भी आपके लिए बहुत सारी अच्छी अच्छी अपॉर्चुनिटीज है, तो वो भी जरूर से चेक कर लेना, लिंक उसकी भी डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। इसी के साथ वीडियो को एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट जॉब अपडेट में। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।